इस सूरत में कोचिन क्लास में आग लगने से कई बच्चों की मोध हो गई थी इस घतना के बाद इंदोर नगर निगम दुवारख कोचिन संस्तानों और होस्टलों की जांच कराई गई थी इसमें 35 संस्तानों को अशुरुप्षित माने नगर निगम ने बंद कराने के नोटिस जारी की है। आपको बता दे कि सूरत की घटना के बाद लगबग 1200 संस्तानों की जांच कराई थी। इसमें से 25 संस्तान ऐसे हैं जहां सुधार की कोई गुंजाईश नहीं है। इसलिए इने बंद करने के नोटिस जारी किये गए हैं। आपको बता दे कि गद दिनों सूरत की घटना के बाद सुरक्षा के मद्दे नजर इन दो शहर में भी नगर निगम ने अलग अलग कोचिंग संस्तानों की जांच करवाई थी। जांच में पता चला है कि कई नगर निगम पूरे शहर शेत्र में जो गुजरात की घटना हुई है उसके संदर में जाच करा रहा है। इसमें हमारे बाद करिब डेलर सो जांच रिपोर्ट बीयो बीयाई से आई हैं। और उसमें से हमने 25 ट्वाई नोटिस जारी किये हैं। यह वो है जिनमें कोई आप गर नहीं बंकिया को जो गंटे बाद उसमें सक्कारा में करी और अन्य को सुधार करने योगे हैं। अलक से छाटे हैं उनको सुधार के लिए नोटिस दिया रहा है। उसमें साथ दिन में सुधार करना मचुशी बद करना इस रणी में कितनी गुल संख्या ही है।